तो दोस्तों ये है हमारा वन प्लस का मोबाइल और यहाँ पे आप डिवाइस नेम भी देख सकते हैं, ऊपर स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा। साथ ही में दोस्तों अपडेट जो हमारा आया है वो 808 एमबी का आया है। तो अप टू डेट का ऑप्शन दोस्तों यहाँ पे क्लिक करेंगे। दोस्तों हमारा जो अपडेट आया था वो हमने अपडेट कर लिया है। पहले जो हमें यहाँ पे अपडेट का वर्जन देखने के लिए मिल रहा था वो दोस्तों यहाँ पे था C.10 और दोस्तों अब अपडेट करने के बाद आ गया है C.11। तो दोस्तों इस वर्जन के बारे में थोड़ा और जान लेते हैं। तो अबाउट दिस वर्जन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों सिक्योरिटी पैच लेवल जो है यहाँ पे अक्टूबर 2022 का हमें अपडेट मिल चुका है। साथ ही में दोस्तों नेटवर्किंग के लिए यहाँ पे कम्युनिकेशन का ऑप्शन है, जिसमें आप देख सकते हैं Jio 5G network is now available, Airtel 5G और वी 5G का नेटवर्क भी यहाँ पे अवेलेबल हो गया है। तो दोस्तों ऐसे अपडेट करने के बाद आपको क्या करना है कि 5G enable करने के लिए आपको वापस से सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको सबसे ऊपर मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जो दोस्तों डाटा यूज़ करने के लिए आप जिस सिम को भी यूज़ करते हैं उस सिम के ऊपर आपको टैप करना है। टैप करने के बाद आपको नीचे प्रीफर्ड नेटवर्क टाइप का ऑप्शन मिल जाएगा, उस पर आप क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों अगर आपका ये four G, three G, two G auto पे है तो आप इसे five G, four G, three G, two G auto पे कनेक्ट कर लेंगे। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपना 5G enable कर सकते हैं। I hope दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर दोस्तों आपके में अपडेट नहीं आया है कुछ टाइम बाद आपको भी दोस्तों ये अपडेट देखने के लिए मिल जाएगा, क्योंकि ये रोल आउट हो चुका है और धीरे-धीरे सबके मोबाइल में अपडेट आना स्टार्ट हो चुका है।